हेलो नमस्ते बेटा। अपन Business Forecasting पढ़ रहे थे। लास्ट वीडियो में अपन ने Business Forecasting देखा था, अपन ने उसका बेसिक कंसेप्ट सीखा, उसमें कौन-कौन से मेथड्स यूज़ होते हैं बेटा वो अपन ने नाम उनके समझे, और उसमें से एक मेथड का डिटेल और उसके प्रैक्टिकल क्वेश्चंस आपने उसमें समझे। कौन सा वाला मेथड था वो? Least square method. Basically अपन ने कितने मेथड उसमें नाम समझे थे याद होगा आपको, अगर आपने नहीं देखा है तो आप वापस जाके देखिए पहले उसे, तभी आपके लिए ये वाला जो वीडियो है ये यूजफुल रहेगा। फर्स्ट नंबर पे लीस्ट स्क्वायर मेथड था, सेकंड नंबर पर कोरिलेशन या रिग्रेशन एनालिसिस था, थर्ड नंबर पर मूविंग एवरेज मेथड था, और फोर्थ नंबर पर ग्राफिकल प्रेजेंटेशन था। जो ग्राफिकल प्रेजेंटेशन है वो बहुत हाई लेवल अथॉरिटीज़ के काम आता है, बड़ी मार्केटिंग कंपनीज में, अपने कोर्स में उसका कोई कंटेंट नहीं है। यहाँ पर अपने लिए क्या क्या कंटेंट है? मूविंग एवरेज, कोरिलेशन, रिग्रेशन और लीस्ट स्क्वायर, जिसमें से मोस्ट पॉपुलर या मोस्ट आने वाला जो एग्जाम में आपका कंटेंट है वो लीस्ट स्क्वायर था, जिसके दो क्वेश्चन अपन ने कल ढंग से समझे। पहले उसके फॉर्मूले क्या होता है, फिर अपन ने उसके दो क्वेश्चन समझ लिए थे। अब सेकंड मेथड पर अपन चल रहे हैं। सीक्वेंस अप एंड डाउन हो कि आप मूविंग एवरेज पहले समझ लीजिए, कोरिलेशन बाद में समझे, उससे कोई इतना इफेक्ट नहीं पड़ता है। तो अपने लिए लीस्ट स्क्वायर मेथड हो गया है। अब अपन जो समझेंगे वो कोरिलेशन एंड रिग्रेशन। पहले ये क्या होता है सर, इसमें कौन से फॉर्मूलाज यूज होंगे वो समझेंगे, फिर अपन इसका प्रैक्टिकल क्वेश्चन करके इस चीज़ को बिल्कुल ईजिली कॉल कर पाएंगे। ठीक है, देखो पहले मेथड नंबर अपन सेकंड डाल देता हूं, मैं आपको समझा देता हूं कि सर ये कैसे अप्लाई करना है बेटा अपने को। Correlation and regression analysis, correlation and regression analysis method. अब Business Forecasting में कोरिलेशन रिग्रेशन एनालिसिस मेथड कैसे यूज होता है, दो अलग-अलग पार्ट है। क्वेश्चन दो बिल्कुल साथ-साथ होगा, उसमें पहले कोरिलेशन फाइंड होगा, फिर रिग्रेशन की इक्वेशन फाइंड होगी, जिसको कोरिलेशन को अपन शॉर्ट फॉर्म में आर से रिप्रेजेंट करते हैं, आर। तो पहले कोरिलेशन फाइंड करने की कैलकुलेशन समझेंगे और बाद में रिग्रेशन फाइंड करने की। जो बेसिक फॉर्मूला था वो लीस्ट स्क्वायर में भी वही था, वो आपको यहाँ भी लगाना पड़ेगा। y equal to A plus B x, ये आपने उसमें पढ़ा था, ये बेसिक है, इसमें कोई प्रॉब्लम बात नहीं है। जो इन सबका बेसिक फॉर्मूला है Business Forecasting का वो यही होता है, y equal to A plus B x. अब लीस्ट स्क्वायर में क्या था, a और b निकालने की एक एक इक्वेशंस थी, वो यहाँ पर चेंज हो जाएगी, उसके लिए यहाँ पर a और b निकालने का अलग फॉर्मूला हो जाएगा। अगर दोनों में बिल्कुल सिमिलर है तो फिर मेथड का पता ही नहीं चलता है कि वो आप ये लगवाना है या ये लगवाना है। ठीक है, यहाँ पर a और b निकालने का अलग प्रोसीजर होगा। बाकी x जैसे कि क्वेश्चन में आपको दे देगा या ईयर अपन ने उसमें समझे थे वैसा इसमें भी अप्लीकेबल हो सकता है, और y तो रिजल्ट है, ये तो आपने उसमें भी समझा था। तो पहले देखो बेटा कोरिलेशन निकालने का जो प्रोसीजर है वो अपन सीखें कि कोरिलेशन कैसे निकलेगा, और फिर रिग्रेशन का जो कंसेप्ट है वो सीखें। देखो कोरिलेशन जो आपका होगा उसको अपन आर से रिप्रेजेंट करेंगे। इसका क्या फॉर्मूला होगा वो आपको आना चाहिए, N into sigma X Y minus sigma X into sigma Y, ये इसका अपर लाइन हो गई। तो इसके लिए आपको x भी चाहिएगा जैसा उसमें भी था, इसके लिए आपको y भी चाहिएगा और दोनों का आपको मल्टीप्लाई भी करना पड़ेगा, तो वो सिग्मा एक्स वाई हो जाएगा। ठीक है, अपॉन में जो चीज़ होगी वो n into sigma X square minus sigma X का होल स्क्वायर हो जाएगा, ये पूरा है कंसेप्ट, और into n into sigma Y square minus sigma Y का होल स्क्वायर हो जाएगा। इस तरीके से आपका ये पूरा बन जाएगा। ठीक है, ये सिग्मा एक्स स्क्वायर है और ये सिग्मा एक्स का होल स्क्वायर है, तो यहाँ पर एक्स का भी पूरा इक्वेशन हो गया, एक्स का स्क्वायर भी हो जाएगा, वैसे वाई हो जाएगी, वाई का स्क्वायर भी हो जाएगा। ये बिल्कुल सिंपल है, एक दो बार अपन ने भी लास्ट में भी देखा था, लीस्ट स्क्वायर में शुरू में टफ लगता है, अप्लाई करते जाते हैं जब ईजी हो जाता है। ये कोरिलेशन का कंसेप्ट है। फिर अपन जब रिग्रेशन पे चलेंगे तो जो अपना बेसिक फॉर्मूला है y equal to A plus B X, ये तो लगेगा ही लगेगा, इसमें तो कोई बात ही नहीं है। अब इसमें ए और बी अपन कैसे फाइंड करेंगे वो देखना पड़ेगा। ए एंड बी को अपन ने क्या बोला था बेटा लास्ट वाले वीडियो में भी या लास्ट क्वेश्चंस में भी, ये दो वेरिएबल्स होते हैं जो अपने को इक्वेशन बनाने के लिए हेल्प करते हैं। तो ए अपन कैसे फाइंड करेंगे वो देखिए, sigma Y into sigma X का स्क्वायर माइनस सिग्मा ब्रैकेट में X Y into sigma X, ये इसकी इक्वेशन होगी। अपॉन लगाएंगे n into sigma X square minus sigma X का होल स्क्वायर, ये आपका ए फाइंड करने का प्रोसीजर है। थोड़ा सा एक्स वाई की कैलकुलेशन है, लेकिन रिदम जैसे जैसे आप प्रैक्टिस में लेके जाएंगे वैसे वैसे वो चीज़ ऑटोमेटिकली ईजी हो जाएगी। बी का जो कंसेप्ट है n into n into X Y आपको करना पड़ेगा, सिग्मा एक्स वाई मान लीजिए n into sigma X Y minus sigma X into sigma Y upon n into sigma X square minus sigma X का होल स्क्वायर। जो डाउन वाली जो लाइनिंग है वो दोनों में सिमिलर है, केवल अपर जो लाइन है वो थोड़ी सी चेंज यहाँ पर हो जाती है, तो वो आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है। बाकी ऐसा कोई बेसिक इतना ट्रिकी है, इतना कोई स्पेशल बहुत हैवी टफ पॉइंट नहीं है, धीरे धीरे प्रैक्टिस में चलेंगे तो आ जाएगा। इससे आप ए फाइंड करेंगे, इससे आप बी फाइंड करेंगे, then आप ये रिजल्ट बनाएंगे A plus B X. X की जो वैल्यू होगी वो क्वेश्चन में आपको मेंशन होगी इस मेथड में, और वाई ऑटोमेटिकली फाइंड करने का है, वाई को तो अपन रिजल्ट बोलते हैं कि ये रिजल्ट है हमारे लिए, तो उस तरीके से आप इसको समझ सकते हैं। ये तीन फॉर्मूला है, कोरिलेशन, इस प्रोसेस से regression A and B. Last वाला जो क्वेश्चन हुआ करते थे लीस्ट में और इसमें डिफरेंस क्या है, इसमें एक्स और वाई जो दो वेरिएबल्स है दोनों का डेटा आपको देगा। उसमें क्या होता था, एक्स तो अपन नंबर ऑफ ईयर्स को मानते थे, उसको अपन 0 1 2 3 4 लिखते थे, उसमें कोई एक्स स्पेशली नहीं गिवन होता था। यहाँ पर एक्स और वाई दोनों गिवन होगा, जैसे डिमांड और सेल दे दिया या एज, कुछ भी इस तरह का दो भी जो दो कंसेप्ट होते हैं, कोई भी दो प्रोडक्ट दे दिए, वो कंसेप्ट आपको यहाँ लगाना पड़ेगा। ठीक है, थर्ड नंबर क्वेश्चन पर अपन चल रहे हैं। दो क्वेश्चन अपन ने लास्ट में कर लिए थे इसलिए आपको प्रॉब्लम नहीं आएगी। थर्ड नंबर क्वेश्चन पर अपन चलते हैं। कोरिलेशन एंड रिग्रेशन मेथड लगाना है तो पहले उसमें ये कैलकुलेशन होगा, फिर जाकर उसमें ये कैलकुलेट होगा। ध्यान से समझेगा, एक ही क्वेश्चन है बेटा कोरिलेशन रिग्रेशन मेथड का, इसलिए आपको कोई इतना एक्स्ट्राऑर्डिनरी बाद में मिलेगा नहीं। एक अपन मिक्स में भी लेंगे क्वेश्चन, वो कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन उसमें कोरिलेट वाला क्वेश्चन नहीं होगा, वो केवल रिग्रेशन का पार्ट होगा। तो ये पूरा मिलेगा आपको मौका, इसमें कोरिलेट भी समझिए, रिग्रेट भी समझिए, उसमें केवल फिर रिग्रेशन ही होगा। ठीक है, थर्ड नंबर क्वेश्चन देखते हैं। आपसे सेल्स आपको गिवन है और एडवर्टाइजमेंट एक्सपेंडिचर आपको गिवन है, तो सेल को आप एक्स एज्यूम कर सकते हैं और एडवर्टाइजमेंट एक्सपेंसेस जो है आपके पास वो आप वाई एज्यूम कर लेंगे, उसमें कोई बात नहीं है। एडवर्टाइजमेंट एक्सपेंसेस जो है उसको आप वाई एज्यूम कर लीजिए। क्वेश्चन की लास्ट लाइन में जो आपसे पूछ रहा है वो एडवर्टाइजमेंट एक्सपेंसेस के लिए सेल्स की डिमांड पूछ रहा है। एक बात आप याद रखिएगा, मैंने अभी अभी आपको बोला था, जो चीज़ वो आपसे पूछ रहा है जिसका रिजल्ट आपको निकलाना है वो आपको वाई मानना है। जब भी तो अपना बेसिक फॉर्मूला क्या है, y equal to A plus B X, तो वाई तो रिजल्ट है, तो जो चीज़ आपसे पूछ रहा है वो आप क्या मानेंगे, वाई। तो बेटा क्या पूछा है उसने आपसे, सेल्स का अमाउंट आपसे पूछा है, तो सेल्स जो है उसको आपको वाई मानना पड़ेगा और एक्स आपको मानना पड़ेगा फिर उल्टा एडवर्टाइजमेंट को। अगर वो आपसे एडवर्टाइजमेंट पूछता तो हम एडवर्टाइजमेंट को वाई मानते और जो चीज़ दूसरी होती ऑल्टरनेट एक्स हो जाती। याद रखिएगा ये लाइन बहुत ढंग से बोल रहा हूँ, जो चीज़ वो आपसे डिमांड कर रहा है उस डिमांड वाली लाइन को आप वाई एज्यूम करें। तो यहाँ डिमांड किसकी हो रही है बेटा, सेल्स की, इसलिए सेल्स को माना गया है वाई। ठीक है, तो सेल को अपन लिख सकते हैं, पहले आप एडवर्टाइजमेंट लिख लीजिए, एक्स अपन एडवर्टाइजमेंट को मान रहे हैं, थर्टी हो जाएगा, थर्टी फाइव है, फोर्टी है, thirty one, thirty two, forty eight है आपके पास, फोर्टी वन है, थर्टी सिक्स है, थर्टी थ्री है, थर्टी है, थर्टी फोर है एंड थर्टी एट है। ये आपका एक्स हो गया जिसको अपन ने एडवर्टाइजमेंट माना है, ये एडवर्टाइजमेंट है और वाई आपने माना है सेल्स को, क्योंकि जो डिमांड है, जो चीज़ पूछी जा रही है आपसे, उसको आपको वाई मानना होता है इस मेथड में। ये आपके लिए है 11.1 है, 13.7 है, 14.3, 9.2, 10.5, 18.0, 15.8, 12.4, 11.9, 10.7।
six, twelve point seven and fourteen point three. ये आपका बन गया बेटा एक्स और वाई। अब बेसिक अपने को तीन कॉलम बनाने, एक एक्स स्क्वायर का कॉलम, एक वाई स्क्वायर का कॉलम, जो अभी अपन ने फॉर्मूला लिखा था आपने नोट डाउन किया होगा, नहीं तो आप वापस जाके देख लीजिए, इसको पॉज करके मिल जाएगा। एक एक्स स्क्वायर का कॉलम, एक वाई स्क्वायर का कॉलम एंड एक एक्स वाई का कॉलम। यहाँ तीन कॉलम बनेंगे, एक एक्स स्क्वायर बिल्कुल ईजी है, एक वाई स्क्वायर और एक एक्स वाई। फिर इनके टोटल लगा लेंगे सब कॉलम्स के, उसमें कोई किसी तरह का इश्यू नहीं है। जो एक्स वाला कॉलम होगा इसके टोटल को सिग्मा एक्स से रिप्रेजेंट करेंगे, इसका जो कॉलम होगा उसके टोटल को सिग्मा वाई से रिप्रेजेंट करेंगे। तो इनका तो टोटल आप लगा सकते हैं, सिग्मा एक्स का जो टोटल होगा वो फोर टू एट होगा, इसका total one four, one five four point five. अब पहले इनको सॉल्व करवा दीजिए, एक्स स्क्वायर कोई भी कर लेगा, मैं आपके लिए छोड़ सकता हूँ लेकिन फिर भी मैं कर देता हूँ। एक्स स्क्वायर का मतलब क्या होगा बेटा, तीस का स्क्वायर तीस इंटू तीस, पैंतीस इंटू पैंतीस, चालीस इंटू चालीस, इस तरीके से, ठीक है। मैं इनका स्क्वायर करके लिख रहा हूँ, आप देखते जाइएगा बेटा। कुछ one two two five, sixteen hundred, thirty one into thirty one करेंगे तो नाइन सिक्स वन हो जाएगा, वन ज़ीरो टू फोर है, टू थ्री ज़ीरो फोर है, वन सिक्स एट वन है, वन टू नाइन सिक्स है, वन ज़ीरो एट नाइन है, लास्ट में नाइन हंड्रेड है, वन वन फाइव सिक्स है and thirty eight two thirty eight, one four four four. इसका टोटल लगाएंगे, ये सिग्मा एक्स स्क्वायर हो जाएगा पंद्रह हज़ार पाँच सौ अस्सी, ठीक है। ऐसे ही आप करेंगे बेटा वाई स्क्वायर, केवल कैलकुलेशन है, समझने का जो कंसेप्ट आएगा वो अभी अपन यहाँ फॉर्मूला लगाना सीखेंगे। वाई स्क्वायर, वाई स्क्वायर का क्या ऑप्शन रहा अपने पास, 11.1 है तो 11.1 इंटू इलेवन पॉइंट वन करके उसका स्क्वायर कर देंगे, 123.2। ध्यान रखिए थोड़ी सी पॉइंट्स में कैलकुलेशन होती है इसलिए ढंग से करेंगे। One eighty seven point seven, thirteen point seven into thirteen point seven करेंगे, ऐसे ही चौदह पॉइंट तीन इंटू चौदह पॉइंट तीन करना पड़ेगा तो दो सौ चार पॉइंट पाँच हो जाएगा, एट्टी फोर पॉइंट सिक्स हो जाएगा, एक सौ दस पॉइंट तीन हो जाएगा, तीन सौ चौबीस पॉइंट ज़ीरो है, दो सौ उनचास, टू फोर नाइन पॉइंट सिक्स है आपके पास, वन फिफ्टी थ्री पॉइंट एट है, वन फोर्टी वन पॉइंट सिक्स है, वन वन टू पॉइंट फोर है, वन सिक्सटी वन केवल स्क्वायर करा है अपन ने और कुछ नहीं किया है, टू ज़ीरो फोर पॉइंट फाइव है, जो जिससे था उससे मल्टीप्लाई कर कर अपन ने उसके स्क्वायर को कन्वर्ट कर दिया है, ठीक है। इनका टोटल लगाएंगे, ये हो जाएगा सिग्मा वाई स्क्वायर, ये होता है two zero five seven point five. And last sigma X Y, X Y करना है, कोई भी कर सकता है। एक्स वाई का मतलब क्या हुआ, एक्स को वाई से मल्टीप्लाई करना है, केवल एक्स को वाई से मल्टीप्लाई कीजिए और यहाँ शो करा दीजिए। जैसे क्या होगा, थर्टी इंटू इलेवन पॉइंट थ्री, तो थ्री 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 हो जाएगा, फोर सेवन नाइन पॉइंट फाइव हो जाएगा, ठीक है।
Four seven nine point five हो जाएगा। नेक्स्ट आप करेंगे तो फाइव सेवेंटी टू हो जाएगा, two eighty five point two है ये, थ्री थ्री सिक्स इसमें आएगा, एट सिक्स फोर है, six forty seven point eight है, फोर फोर सिक्स पॉइंट फोर है, थ्री नाइन्टी टू, कैलकुलेशन बहुत ध्यान से कीजिएगा, थ्री वन एट पॉइंट ज़ीरो है, फोर थ्री वन पॉइंट एट है एंड फाइव फोर्टी थ्री पॉइंट फोर है। इनका टोटल लगाएंगे, इस टोटल को बोलेंगे सिग्मा एक्स वाई, तो इनका टोटल होगा बेटा five six four nine, five six four nine point eight, ये इनका टोटल हो गया। अभी तक अपन ने कुछ भी स्पेशल फॉर्मूला नहीं समझा है, केवल जो क्वेश्चन था उसको प्रॉपर कैलकुलेट कर कर छोड़ दिया। एक्स आपको गिवन था, वाई आपको गिवन था, एक्स से आपने एक्स स्क्वायर बनाया, वाई से आपने वाई स्क्वायर बनाया, and then prepare the last column X Y, and आपने सबका टोटल कर दिया। अब अपन देखो एक एक करके निकालेंगे। पहले कोरिलेशन सर, कोरिलेशन को शॉर्ट में किससे रिप्रेजेंट करते हैं अपन, आर से। तो कोरिलेशन का अपन लगा देंगे सिंप्लीफाइड फॉर्मूला जो अभी अपन ने लास्ट में लिख लिया था, n into sigma X Y minus sigma X into sigma Y, ठीक है। अपॉन में देखा था आपने n into sigma X square minus sigma X का whole square into n into sigma Y square minus sigma Y का होल स्क्वायर। ये आपका कोरिलेशन का फॉर्मूला था जो आपको लगाना है। एन का मतलब क्या होता है, नंबर ऑफ डिजिट्स। कितनी डिजिट्स है बेटा, काउंटिंग कर लीजिए, one two three six nine and twelve. तो एन जो आपके पास होगा वो ट्वेल्व हो जाएगा, ठीक है। अब इस फॉर्मूले में केवल अपन डेटा रखवा दीजिए और कुछ भी स्पेशल नहीं करना है आपको, बिल्कुल सिंपल है। देखिए एन ट्वेल्व है, sigma X Y, sigma X Y अपने पास है five six four nine point eight, ठीक है, minus sigma X, sigma X आपके पास है चार सौ अट्ठाईस इंटू सिग्मा वाई है आपके पास एक सौ चौवन पॉइंट पाँच। ये अपन ने कैलकुलेट करा, अपॉन लेके जाएंगे, एन अगेन आपके पास है twelve into sigma X square पंद्रह हज़ार पाँच सौ अस्सी है, माइनस सिग्मा एक्स का होल स्क्वायर, मतलब एक्स का जो टोटल है उसका होल स्क्वायर आपको लगाना है, चार सौ अट्ठाईस का होल स्क्वायर। अगेन एन होगा ट्वेल्व, सिग्मा वाई स्क्वायर है आपके पास दो हज़ार सत्तावन पॉइंट पचास माइनस वाई का होल स्क्वायर एक सौ चौवन पॉइंट पाँच का होल स्क्वायर फुल ब्रैकेट बंद, ठीक है। बिल्कुल सिंपल है। इनको इनसे मल्टीप्लाई कीजिए, इनको इनसे मल्टीप्लाई करके आपस में लेस कर दीजिए, दोनों का आपस में मल्टीप्लाई करें, इसको स्क्वायर करके फिर आपस में लेस करके इस ब्रैकेट को सॉल्व कर लेंगे, ऐसे इसमें करके आपस में मल्टीप्लाई करके डिवाइड लगाएंगे। केवल मैथमेटिक्स कैलकुलेशन है, ये मैं आपके लिए छोड़ सकता हूँ, I hope मैं इतनी उम्मीद कर सकता हूँ ईजिली आप सॉल्व कर पाएंगे। इसका पूरा कंटेंट का जो रिजल्ट होगा वो ज़ीरो पॉइंट नाइन फाइव होगा। ये आपका कोरिलेशन जो है वो फाइंड होता है। अब मेन चीज आपको निकालना है बेटा रिग्रेशन। रिग्रेशन की जो अपनी मेन इक्वेशन है वो होती है y equal to A plus B X. अब इसके लिए पहले आपको a find करना है, b find करना है और फिर आपको ये मेन इक्वेशन जो है लगानी है। तो a find करने का भी फॉर्मूला भी अपन ने लिखा था, sigma y into sigma x square, sigma y into sigma x square minus sigma x y into sigma x, यही आपका इक्वेशन था, upon n into sigma x square minus sigma x का होल स्क्वायर। ये आपकी ए फाइंड करने की इक्वेशन थी। तो पहले इसको रखवाइए फिर वाई पे चलते हैं। सिग्मा वाई का टोटल देखो, वाई का टोटल एक सौ चौवन, one fifty four point five into sigma x square का टोटल देखो, सिग्मा एक्स स्क्वायर का टोटल है पंद्रह हज़ार पाँच सौ अस्सी माइनस सिग्मा एक्स वाई का टोटल है बेटा five six four nine, five six four nine point eight into चार सौ अट्ठाईस एक्स का टोटल। एन आप लेके चलेंगे ट्वेल्व है आपके पास into sigma x square, sigma x square वापस से वही है पंद्रह हज़ार पाँच सौ अस्सी माइनस सिग्मा एक्स का होल स्क्वायर चार सौ अट्ठाईस का होल स्क्वायर। बिल्कुल इजी है, कोई कैलकुलेशन इतना ट्रिकी नहीं है। पहले इनको मल्टीप्लाई कीजिए, इनको मल्टीप्लाई करके आपस में लेस कर दीजिए, इनको मल्टीप्लाई कर लीजिए, इसके स्क्वायर कर दीजिए, आपस में लेस करके डिवाइड लगा दीजिए। केवल नॉर्मल जो जनरेट कैलकुलेशन है वो है। इसका सॉल्यूशन होगा माइनस टू पॉइंट नाइन। बिल्कुल ईजी है, आप कर सकते हैं, बेसिक इतना कोई प्रॉब्लम नहीं है। ऐसा नहीं है कि मैं कोई कैलकुलेशन आपके लिए छोड़ रहा हूँ, बिल्कुल सिंपल सा कैलकुलेट है, वो लगा लीजिएगा दिमाग। बी फाइंड करने का जो प्रोसेस है वो देखिए, n into sigma x y minus sigma x into sigma y upon, upon में जो डेटा था वो बिल्कुल सेम था, इसलिए वो आपको घबराने की आवश्यकता नहीं है। ये कैलकुलेशन है n into sigma x minus sigma x into sigma y. अब यहाँ लगवा के देखिए एन कितना है बेटा, वही ट्वेल्व, थोड़ा सा लेंदी है लेकिन प्रैक्टिस कीजिएगा। Sigma x y five six four nine point eight minus sigma x चार सौ अट्ठाईस इंटू सिग्मा वाई एक सौ चौवन पॉइंट आठ है आपके पास, सॉरी एक सौ चौवन पॉइंट पाँच है, one fifty four point five. Upon में ये जो डेटा था वही आएगा, ट्वेल्व इंटू पंद्रह हज़ार पाँच सौ अस्सी माइनस चार सौ अट्ठाईस का होल स्क्वायर। इसका जब आप प्रॉपर सॉल्यूशन बना लेंगे, मल्टीप्लाई करके लेस वेस कर लेंगे, तो इसका सॉल्यूशन बनेगा बेटा पॉइंट फोर्टी फोर। ये बन गया बी और ये बन गया आपका ए। अब आप इस इक्वेशन में केवल फीड कर दीजिए और कुछ भी नहीं है। ये जो आपका बेसिक इक्वेशन है इसमें आपको इसको फीड करना है, ठीक है। यहाँ देख लीजिए y equal to A plus B x, y तो फाइंड करना है, a Minus two point nine plus minus two point nine plus B की वैल्यू आपने निकाली point forty four multiply with X. X अपन ने किसको माना था? एडवर्टाइजमेंट को। क्वेश्चन की लास्ट लाइन में देखिए, एडवर्टाइजमेंट के लिए पचास हजार रुपए का डेटा गिवन है, हजार में अपन ने पूरा क्वेश्चन कराया तो तीन जीरो हटाकर अपन उसको पचास मानकर क्वेश्चन कर देंगे। एक्स की वैल्यू क्वेश्चन में फिफ्टी गिवन है, पॉइंट फोर्टी फोर को पचास से मल्टीप्लाई कर दीजिएगा और उसमें माइनस कर दीजिए टू पॉइंट नाइन, तो जो आपका आंसर आएगा वो आ जाएगा y equal to nineteen point one millions. Millions में क्वेश्चन है इसलिए आपने इसको आंसर मिलियंस में लिखा है। थोड़ा सा लेंदी प्रोसेस है लेकिन इतना ट्रिकी नहीं है, मैं होप करता हूँ कोई ऐसा इशू नहीं है। वापस देख लीजिएगा, नहीं समझ में आता है। Correlate and regression analysis method है ये, correlate and regression analysis method. समझ गए ढंग से बात। पहले कोरिलेशन अपन ने इसमें फाइंड करने की कोशिश करी है, फिर अपन ने इसमें रिग्रेशन फाइंड करने का अटेम्प्ट किया है, ठीक है। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़ेंगे, उसमें केवल कोरिलेट नहीं पूछेगा, कोरिलेट हो चुका है आपका, वो केवल ओनली फॉर रिग्रेशन वाला जो इक्वेशन है वो आपसे बनवाएगा, ठीक है। फिर इस मेथड को अपन ऐड करेंगे। मैं सरफ कर रहा हूं, आपको नहीं समझ में आता है वापस जाकर वापस देख लीजिए, ऐसा कोई स्पेशल प्रोसीजर नहीं है, जो फॉर्मूला आपको लिखाए थे उन्हीं को आपको यहाँ पर अप्लाई करना है, ठीक है। फोर्थ नंबर क्वेश्चन देखिए, हाँ जी, फोर्थ नंबर आपसे पूछ रहा है y का x पर, from the following information calculate regression equation. केवल आपसे रिग्रेशन की जो इक्वेशन है जो अपन बनाते हैं, fourth number question regression equations बनवा रहा है। रिग्रेशन इक्वेशन कौन सी होती है बेटा? y equal to A plus B X, ये आपसे बनवा रहा है, ये इक्वेशन बनवा रहा है, सॉल्व नहीं करा रहा। इसका मतलब है y y ही रहेगा, हमें नहीं पता क्या है, और x वो देगा नहीं आपको। तो केवल दो चीज मेनली फाइंड आपको करनी पड़ेगी, एक a और एक b। अब वही प्रोसीजर, बोले सर पहले a find करवाइए। A find करने का जो फॉर्मूला था वो लिखिए, sigma y into sigma x square minus sigma x y into sigma x, अभी अभी अपन ने लास्ट में सॉल्व करा है, upon n into sigma x square minus sigma x का होल स्क्वायर। ये ए फाइंड करने का प्रोसीजर है और बी फाइंड करने का प्रोसीजर भी साथ साथ लिख लीजिए, n into sigma x y minus sigma x into sigma y. Upon की जो चीज़ है वो दोनों में सिमिलर थी, n into sigma x square minus sigma x का होल स्क्वायर, ये अपॉन की चीज़ है। केवल इसमें आप डेटा पुट करना है, सारी चीज़ें उसने खुद ने दे रखी है। अब की बार आपको x और y अलग-अलग नहीं है कि x का टोटल लगाएंगे, सिग्मा x होगा, उसका स्क्वायर करेंगे, वो प्रोसीजर नहीं है, वो सब करके दिया है। केवल आप a और b find करें। बेटा देखो फॉर्मूला जो है वो आपको याद करना पड़ेगा, वो मेरे पास कोई ट्रिक उसका नहीं है और ऐसा कुछ होता भी नहीं है कि मैं आपको कोई शॉर्टकट समझा दूं।
कि भाई लीस्ट स्क्वायर में ए फाइंड करने के लिए और बी फाइंड करने के लिए एक एक लाइन के फॉर्मूले हैं, क्योंकि उसमें इक्वेशन बनती है। यहाँ पर ए और बी फाइंड करने का थोड़ा बड़ा फॉर्मूला है, वो आपको लगाना पड़ेगा। बाकी ये अप्लाई कैसे होता है ये अपन इजीली सीख पा रहे हैं, लेकिन फॉर्मूला आपको याद करना पड़ेगा। इससे लास्ट वाले क्वेश्चन में ये एप्लीकेबल जो डेटाज है ये भी अपन ने फाइंड करे, एक्स और वाई दे दिया, एक्स से एक्स स्क्वायर बनाया, वाई से वाई स्क्वायर बनाया, दोनों को मल्टीप्लाई करके एक्स वाई भी बनाया, then total. यहाँ ऐसा नहीं है, यहाँ शॉर्टकट से सारी चीज जो भी इसमें रिक्वायर्ड है वो सब आपको टोटल क्वेश्चन में दे रखा है, केवल अप्लाई करना है। अब एक एक करके आप मुझे बताइए कि सर हाँ ये ये चीज़ होती है। जैसे सिग्मा वाई क्वेश्चन में देख लीजिए, सिग्मा वाई आपको देखो 40 दे रखा है, सिग्मा एक्स स्क्वायर क्वेश्चन में आपको 220 दे रखा है, माइनस ये सब दे रखा है आपको, मैं कोई स्पेशल ट्रेड नहीं लिख रहा हूँ, minus sigma X Y 214 into sigma X आपको दे रखा है 30, अपॉन में जाएंगे n into X square, n question में आपको गिवन है 5, सिग्मा एक्स स्क्वायर क्वेश्चन में आपको गिवन है 220 माइनस सिग्मा एक्स गिवन था 30, तो 30 का आप बना देंगे होल स्क्वायर। ये तो ये वाला पार्ट हो गया, ऐसे ही उधर अप्लाई करा ली, फिर सॉल्व कर देंगे अपन दोनों को। एन आपके पास था 5 इंटू सिग्मा एक्स वाई है आपके पास 214 माइनस सिग्मा एक्स है आपके पास 30 इंटू 40 अपॉन एन है आपके पास 5 इंटू सिग्मा एक्स स्क्वायर है 220 माइनस 30 का स्क्वायर। बिल्कुल सिंपल सा कैलकुलेशन है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, बिल्कुल सिंपल सा मल्टीप्लाई करके इस इक्वेशन को सॉल्व कर दीजिएगा, 11.9 ए की वैल्यू आ जाएगी। कर सकते हैं ये सॉल्व, ऐसा नहीं है सर सारी चीज़ें ही मैं कैलकुलेट करके दूं बेटा, ये पॉसिबल भी नहीं है और ऐसा होना भी नहीं चाहिए। सिंपल मल्टीप्लाई करके आप इस चीज़ को सॉल्व करेंगे। जो बी वाली अपनी इक्वेशन है उसको अगर आप सॉल्व करते हैं तो वो माइनस में 0.65 बी की वैल्यू आ जाएगी। अब आप इसको इक्वेशन पे लगा दीजिए, अपनी इक्वेशन जो थी y equal to A plus B X, वहाँ पर आप इस चीज़ को एप्लीकेबल कर दीजिए। और इसके अलावा इसमें कोई स्पेशल ऐसा ट्रेड नहीं है कि सर हमसे नहीं हो पाएगा या कोई ऐसा स्पेशल का टास्क अपने को मिला है। देखिए y equal to A plus B X, अब देखो y अपनी जगह रहने दीजिए, a की वैल्यू आई थी 11.9, b plus है, b की वैल्यू आई थी माइनस पॉइंट सिक्सटी फाइव, एक्स नहीं है तो ये नेगेटिव हो जाएगा, y equal to eleven point nine minus point sixty five x, ये आपकी इक्वेशन बन जाएगी जो क्वेश्चन में आपसे पूछा है। कंप्लीट होता है ये क्वेश्चन, बिल्कुल इजी है, सारी चीजें खुद ने दी है। लास्ट वाला थोड़ा सा अपन ने बड़ा लिया था, अभी ऐसा स्पेशल बड़ा कुछ नहीं था, सारी चीजें कैलकुलेट करके उसने खुद ने दी और केवल आपको कहा रिग्रेशन की इक्वेशन बनाइए। रिग्रेशन की इक्वेशन में क्या क्या चाहिए, ए और बी। ए फाइंड करने का प्रोसीजर ये है, बी फाइंड करने का प्रोसीजर ये है। अप्लाई कर दिया और प्रोसेस लगा दिया, ए मिल गया, बी मिल गया, वाई वो पूछता है, एक्स उसने दिया नहीं क्योंकि वो इक्वेशन बनवा रहा है, रिजल्ट नहीं चाहता था, इसलिए अपन ने नहीं रखा, जो था वो रखकर अपन ने छोड़ दिया।
ये सेकंड नंबर मेथड था बेटा, जिसको अपन ने कोरिलेशन और रिग्रेशन एनालिसिस का नाम दिया। अब अपन लास्ट मेथड पर चलेंगे जिसको बोलेंगे मूविंग एवरेज। कोई सा भी मेथड आप पहले समझें, वो कोई प्रॉब्लम नहीं है, कोई भी मेथड आपस में एक दूसरे को रिलेट नहीं करेगा, कोई इफेक्ट नहीं डालेगा। थर्ड नंबर मेथड पर अपन चलते हैं, मूविंग एवरेज, पहले उसको समझ लीजिए, फिर अपन उसके बाद उसका जो प्रैक्टिकल क्वेश्चन है उसको करके एंड करेंगे अपन इस टॉपिक को पूरा। मूविंग एवरेज, ऐसा कोई भी टफ पार्ट नहीं है, मूविंग एवरेज मेथड बहुत ज़्यादा इजी रहता है, कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। थर्ड नंबर मेथड जो है मूविंग एवरेज मेथड, देखो बेटा क्या होता है, आपको कोई भी डेटा दे देगा, पाँच साल का, छः साल का, आठ साल का, सात साल का, कितने का भी, वो कहेगा इसका मूविंग एवरेज बताइए इवन और ऑड फ्रेम में। It means एक साल तो कुछ होता नहीं है, पहले साल तो क्या एवरेज होगा, कोई काम चालू करोगे तो पहले साल तो कुछ होता ही नहीं है, तो वो आपको कहेगा तीन साल के मूविंग एवरेज पर बताइए, मतलब फर्स्ट, सेकंड और थर्ड का एवरेज बताइए, या फिर दो साल का एवरेज बताइए। दो साल के एवरेज में कोई इशू नहीं आएगा। दो साल का एवरेज क्या होगा, पहला और जो दूसरा है उन दोनों को टोटल लगाकर टू का डिवाइड लगाएंगे और वो रिजल्ट सेकंड नंबर ईयर में शो होगा, क्योंकि दो साल हुए ही तो तब होंगे ना। लेकिन अगर तीन साल का एवरेज पूछ लिया तो कौन कौन से ईयर का टोटल लगेगा, first, second and third divided by three, divided by three, क्योंकि तीन साल का एवरेज है। लेकिन जो रिजल्ट आएगा वो फर्स्ट, सेकंड और थर्ड की जगह थर्ड में ना शो होकर सेकंड वाले ईयर में शो होगा, क्योंकि वो सेंट्रलाइज्ड शो होता है। जब ऑड फ्रेमिंग होती है तो वो बीच वाला जो ईयर है वहां शो होगा, क्योंकि अपन एवरेज लगा रहे हैं, लास्ट वाले साल को इंक्लूड कर लिया अपन ने और बीच वाला जो ईयर है वहां पर उसका रिजल्ट शो होगा, आ जाएगा समझ में, ऐसे टेंशन में ना आए किसी तरह का। अभी अपन प्रैक्टिकल क्वेश्चन करेंगे, कोई फॉर्मूला नहीं है, एक सिंपल सा टेबल बनाकर कैलकुलेट करना है आपको moving average. Fifth number question देखिए आपके नोट्स में, समझ पाएंगे आप कंप्लीट, कोई ऐसा ट्रिकी ऑप्शन नहीं है कि आप परेशान होएं। फिफ्थ नंबर देखिए, आपको लास्ट सिक्स मंथ का एवरेज बोल रहा है, क्वेश्चन नंबर फिफ्थ आप समझ रहे हैं। लास्ट सिक्स मंथ आपको दे रखे हैं, अपन पूरा टेबल बनाएंगे। मंथ जो आपको गिवन है वो जनवरी, फरवरी, मतलब एक तरीके से छः महीने का डेटा है, मार्च, अप्रैल, मई एंड जून, इस तरीके से आपको सिक्स मंथ का डेटा दे रखा है। जो डिमांड है आपको किसी रेफ्रिजरेटर या कोई भी जो प्रोडक्ट क्वेश्चन में है उसकी जो डिमांड दे रखी है वो दो सौ, तीन सौ, दो सौ अगेन, चार सौ, पाँच सौ और छः सौ यूनिट्स की है। उसने आपसे दो चीज़ पूछी है, लिखा हुआ है फोरकास्ट, फोरकास्ट, बिजनेस फोरकास्ट आप पढ़ रहे हैं, forecast the demand for the July, मतलब नेक्स्ट मंथ के लिए डिमांड अंदाजा लगाइए। अगर आप थ्री मंथ को मूविंग एवरेज मानते हैं और टू मंथ के हिसाब से आप मूविंग एवरेज समझना चाहते हैं, दो आपसे डिमांड वो पूछ रहा है कैलकुलेशन। एक थ्री मंथ को आप मूविंग एवरेज माने, मतलब ऑड फ्रेमिंग हो गई, और एक मूविंग एवरेज माने, और एक टू मंथ को मूविंग एवरेज माने।
मूविंग एवरेज, ठीक है। अब देखिए सर, अभी मैंने आपको समझाया था, जब थ्री मंथ को अपन मानेंगे तो वन टू थ्री का अपन टोटल लगा के सेकंड में लिखेंगे पहले साल, पहले साल तो डैश लग जाएगा, सेकंड में जब अपन चलेंगे तो इस तरीके से फ्रेमिंग होगी। तो जब उसके आगे जाएंगे तो फिर टू थ्री फोर के हिसाब से आप कैलकुलेशन करके थ्री वाले जो है उसमें लिखेंगे। बताओ, देखो पहली बार अपन क्या करेंगे, शुरू के तीन सालों का एवरेज करेंगे, दो सौ, तीन सौ, पाँच सौ और दो सौ, सात सौ डिवाइडेड बाय तीन। क्या करा बेटा, फर्स्ट सेकंड थर्ड का टोनर को तीनों का टोटल लगाया एंड डिवाइडेड बाय थ्री, और लिखेंगे कौन से वाले साल में, जिन तीन को लिया है उसके बीच में, दो सौ, तीन सौ और दो सौ, सात सौ डिवाइडेड बाय थ्री, तो दो सौ तैंतीस पॉइंट थ्री आ जाएगा। क्या करा है, इन तीनों का टोटल लगाकर डिवाइड लगाकर थ्री का लगा दिया और लिखेंगे बीच वाले में। अब बताओ दोबारा, अब कौन कौन से लेंगे, ऊपर का एक हट गया, तीन सौ, दो सौ और चार सौ, तीन सौ और दो सौ पाँच सौ और चार सौ नाइन हंड्रेड डिवाइडेड बाय थ्री, तीन सौ आ गया। लिखेंगे कौन से में, जिन तीन को लिया है उसके बीच में, इन तीन को लिया है अपन ने, इन तीन को लेने का मतलब बीच वाला ये हो गया, इसके ऊपर अपन तीन सौ डेटा लिख पाएंगे। क्लियर हो गई, बिल्कुल ईजी है। आप तीन तीन लीजिए, तीन का डिवाइड लगाएं और जो रिजल्ट आ रहा है वो जो तीन आपने लिए हैं उसके बीच वाले में लिखिए, याद रखिएगा। वापस बोले एक बार और, अब कौन सा तीन हो गए, ऊपर के दो उठ गए, दो सौ, चार सौ और पाँच सौ, पाँच सौ, चार सौ, नौ सौ और दो सौ, ग्यारह सौ हो गए। ग्यारह सौ में आपने तीन का डिवाइड लगाया तो थ्री सिक्सटी सेवन आएगा। कौन से तीन लिए थे सर, ये तीनों, तो बीच का कौन सा हुआ, ये वाला बेटा थ्री सिक्सटी सेवन। अब ऊपर के तीन हट गए, अब कौन कौन से बचे, चार सौ, पाँच सौ और छह सौ, तो ये हो गए आपके fifteen hundred. Fifteen hundred divided by three, पाँच सौ रिजल्ट आया। पाँच सौ कौन से तीन लिए थे, ये, तो इसके बीच में ये हुआ, यहाँ लिख देंगे। इसके बाद अपन नहीं ले सकते क्योंकि और अपन तीन अपने पास डेटा नहीं है। अब टू मंथ मूविंग एवरेज बिल्कुल सिंपल है, कोई इशू नहीं है, दो दो का डेटा लीजिए, टोटल लगाए और सेकंड में रिजल्ट लिखे। कैसे, दो सौ और तीन सौ, पाँच सौ हो गया, पाँच सौ में दो का डिवाइड लगाया ढाई सौ, इसमें दो है तो आप सेकंड वाले में ही लिखेंगे क्योंकि बीच में कोई सेंटर नहीं है, फर्स्ट और सेकंड है तो एवरेज आप सेकंड में ही लिख पाएंगे। फर्स्ट सेकंड थर्ड है तो फिर आपके पास चेन बनता है कि आप अप, मिडिल या डाउन कहाँ चाहते हैं, इसलिए उसमें मिडिल कंसेप्ट लेते हैं या डाउन कंसेप्ट लेते हैं। अब तीन सौ और दो सौ, पाँच सौ डिवाइडेड बाय दो, टू फिफ्टी, दो सौ और चार सौ, छः सौ डिवाइडेड बाय टू, थ्री हंड्रेड, चार सौ और पाँच सौ, नौ सौ divided by two, four fifty, and last पाँच सौ और छः सौ divided by two, five fifty. Easy concept है, कभी ट्रिकी पेपर जब बना लिया आदमी नहीं पढ़ पाए, पूरा चैप्टर पढ़ लिया लेकिन एक हल्का सा कंसेप्ट नहीं पढ़ा था और आ जाए तो बहुत अफसोस होता है यार, बहुत हल्की चीज़ थी और फ्री के मार्क्स हमने इस चीज़ के खो दिए। बहुत सिंपल मूविंग एवरेज है। तीन मेथड बेसिकली आपने समझे, least square, correlate and regression method and last moving average. सबके फॉर्मूले वाइज आपने ढंग से समझ लिए, फिर भी नहीं आया है आपको तो दो वीडियोस अपन ने इस चैप्टर पे बनाए थे, आप दोबारा जाकर वापस देखिए, लेकिन छोड़िए ना किसी भी कंसेप्ट को, बहुत ज़रूरी इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है, सबके मार्क्स इंक्लूड होते हैं बेटा एग्जाम में, ठीक है। Thank you.